दोस्तो क्या आपने कभी ऐसा जीव देखा है जो अपने अंदर तेजाब जैसा खतरनाक लिक्विड रखता है और क्या आपने कभी ऐसा जीव देखा है जिसका एक मुका सेर जैसे जानवर को भी मार सकता है दोस्तो आज हम आपको इस वीडियो में प्रित्वी पर मुझूद ऐसे ही सुपर पावर वाले जीव दिखाने वाले हैं दोस्तो भगवान ने इन जीवों में ऐसे सुपर पावर दे रखे हैं कि आप सोच में पर जाओगे कि यह कैसे हो सकता है तो दोस्तो चलिए हम आपको मिलवाते हैं प्रित्वी पर मुझूद ऐसे अनोखे सुपर पावर वाले जीवों से दोस्तो वीडियो में लाज तक बने रहेगा क्योंकि नमबर वन पर ऐसा अनोखा जीव है जिनके पास गजब की सुपर पावर है जिसे देखने के बाद आपके हो सुर जाएंगे दोस्तो वीडियो में दिख राय या सदारन सा कीरा कोई मामली कीरा नहीं है इसके पास एक एसा सुपर पावर है जिसके बारे में जानने पर आपके हो सुर जाएंगे दोस्टो आप सभी लोग जानते ही होंगे कि तेजाव से अक्सर आपके हाथ पर जल जाते हैं लेकिन अगर मैं यह कहूँ कि एसा इस्टूपर पावर इस जीव के पास है तो आप क्या कहोगे दोस्टो इस जीव को कुदरत ने एक एसा अधुत सक्थी दिया है जिसका इस्तमाल यह अपने उपर आए खत्रे पर करता है जब इसे कोई खत्रा मैसूस होता है तब यह एक केमिकल रिलीज करता है जिसमें इतना एसिड होता है कि वह अपने दुस्मन को उसी समय जला कर मार सकता है दोस्तों हम आपको बता दे कि इसके एसिड में इतना पावर होता है कि इनसान की हाथों को भी जला सकता है दोस्तों पहले हम आपको बता दे कि मेंटिस श्रीम जिंगे कहीं एक पजाती है देखने में यह जितना कुप सूरत है उससे ज़्यादा कतरनाक भी है इस जीव को कुदरत ने इसके हाथ में एक एसा सूपर पावर दिया है कि इसका एक पंच इतना पावरफुल होता है कि किसी भी जीव को एक ही मुक्ता में मार सकता है द्रसल मेंटिस अपने हाथ से अपने सिकार और इतना जोरदार परहार करता है कि सिकार को संभलने तक का मौका नहीं मिलता है इसके पंच के रफ्तार का अंदाजा आप इस बात से लगा सकते हैं कि जब ही अपने दुस्मन पर हमला करता है तब एक उंच सी सुनाई देती है साथ में एक चिंगारी उर्टी नजराती है अलम ऐसा हो जाता है कि उस जगा का फानी भाप बन जाता है इसका मुक्का इतना सकती साली होता है कि सी कार उसे बरदासी नहीं कर पाता है और उसी समय दम तोर देता है दोस्तो हर किसी को अपना भविस्ते जानने की इच्छा होती है आपने भी कभी न कभी अपना भविस्ते जानने की कोसिश तो की होगी अब जोतिसी द्वारा की हुई बविजवाने कितनी सच साबित होती और कितनी नहीं इसके बारे में हम नहीं जानते लेकिन दोस्तों भगवान ने एक जीव में एसी सक्ति दे रखी है जो आने वाले समय का भविज़ से जानता है वीडियो में दिख रहा इस पक्षी में एसा ही सुपरपावर है इन पक्षियों को कोई बरी घटना से पहले ही इन्हें इस घटना के बारे में पता चल जाता है एक समय जब यह पक्षी साउट अफरीका से होकर अमरीका जा रहे थे जो यह हमेशा हर साल ऐसा करती है लेकिन इस वार इन पक्षियों के जुन्डों ने सफर में ही अपना रास्ता बदल दिया तब इनके इस अजीव गरीब वर्ताव के वज़ा से सोदकर्ताव को पता ही नी चला और इस घटना के कुछी दिनों बाद अमरीका में एक बहुत बड़ा तुफान आया था जिसमें 35 लोगों की मोथ हो गई थी और साथ ही कई पक्षियों और जानबर भी मारे गई थी इससे यह अंदाजा लगाया गया कि इन पक्षियों को इस आपदा का पहले से ही पता चल गया था दोस्तो आपका इसके बारे में क्या विचार है हमें कोमेंट में बताइए गया क्या सही में इस पक्षी के पास सुपर पावर है पुत्रे अमरिका के रेगिस्तान में पाई जाने वाले यह चिपकली कोई मामली चिपकली नहीं है इसके पास भी एक विशेश सुपर पावर है दोस्तो जब इस चिपकली को किसी सिकारी से खत्रा मैसूस होता है तो यह अपने आँखों से जहरीला खून सिकारी पर फेकता है जिससे सिकारी बेवीत हो जाता है और वहाँ से भाग जाता है दोस्तो आपने सुपर मैन मुवी में सुपर हीरो को आँखों से सक्ती मारते हुए देखाई होगा अलाकि वह एक फिलम थी लेकिन इस जीब के पास असली का एसा सुपर पावर है दोस्तो क्या आपने कभी मचली को गोली मारते हुए देखा है आप कहोगे यह कैसे हो सकता है दोस्तो यह रहस्य में दुनिया है कुछ भी हो सकता है वीडियो में दिख रहा यह मचली बेहदी खतरनाक है इसके खासियत है कि यह मचली अपने सिकार को सूट करके मार गिराने में माहिर है अर्चर फिस अपने आसपास मुझूद पेर बोधे यह जारी पर बेठे सिकार पर हमला करने के लिए अपने मुझ में पानी को भरती है और फिर इतने प्रेशर के साथ उसे सिकार पर पेकती है कि वह चट से पानी में गिर जाता है और यह मचली फोरण उसे पकर कर खा जाती है दोस्तो इस मचली का निसाना इतना तेज होता है कि यह चार से पांच मीटर तक बैठे कीरे को मार कर गिरा सकती है चोटा पैकेट बड़ा धमाखा यह कहावत इस जीव पर स्टिक बेचता है जिंगे के परजाती का यह क्रेचर इतना लावड नौइस कर सकता है कि किसी के भी कान के परदे फार सकता है दोस्तो बगवान ने इस चोटे से जीव में इतना खतरनाक सुपर पावर दे रखे हैं कि आप सोच भी नहीं सकते हम आपको बता दे कि यह अपने पंजे को इतनी ताकत से बंद करता है कि उसी वक्त पानी में तेज धार के साथ काफी पावरफुल प्रेशर बन जाता है यह दबाब इतना तेज होता है कि आप अंदाजा भी नहीं लगा सकते हैं ताफ मान 4000 डिग्री सेंटी ग्रेट तक पहुंच जाता है इसे दोरान इतनी तेज इनर्जी जनरेट होती है कि वहाँ तेज आवाज के साथ परकास की एक लाइन सी बन जाती है इसका हमला बंदू की एक गोली जितना तेज होती है जो लग भग 140 से 175 डेसीवल है इसलिए इसको पिस्टल स्रिम कहते हैं दोस्तो क्या आपने कभी इस जीव को देखा है हमें कॉमेंट में बताईएगा इलक्ट्रिक इल समुन्दर का इकलोता ऐसा खतरनाक जीव है जो करेंट मारता है दोस्तो एक इनसान को 440 वॉल्ट का जटका ही उसे जन्नत की सेर करवा सकता है लेकिर इस इल में 700 से लेकर 800 वॉल्ट के करेंट होती है जो दुनिया के किसी भी जीव को मारने के लिए काफी है दरसल इस इल के सरीर में पैदा होने वाली करण इसके सरीर में मुझूद इलक्ट्रोडाइडिस सेल में होता है जग इल इलक्रोडाइडिस सेल को उत्तेजित करती है तो एस सेल करेंट प्रोड्यूस करती है दोस्तो एक इल के सरीर में इतना हई वोल्टेज का करेंट होता है कि वो कुंखार मगर मच को भी मार सकता है बता दे कि इल अपने करेंट का उप्योग अपनी रक्षा वो श्तिकार पकरने के लिए करता है और याज जादातर गंदे पानी में ही रहते हैं दोस्तो भगवान ने इस मचली को तो दुनिया का सबसे खतरनाक सूपर पावर दे रखे हैं दोस्तो अगर आपके हाथ पैर या सरीर का कोई भी हिंसा कट जाए तो क्या आप उसे फिर से उगा सकते हो नहीं ना लेकिन दोस्तो भगवान ने इस जीव को ऐसा सूपर पावर दे रखे हैं कि जब भी इस जीव का कोई भी हिंसा कट जाता है तो यह एक से दो महिने के अंदर फिर से उगा लेता है आम जानवरों में जो कोसिका जखम भरने के काम आती है उनी कोसिका का इस्तमार से लामेंडर अपने सरीर के कटे हुए भाग को फिर से उगाने के लिए करता है आधी छिप के लिए और आधी मचली जैसा दिखने वाली यह जीव पानी के अंदर भी रह सकती है और पानी के बाहर भी इसकी साइज लगबग 6 फीट तक की होती है दोस्तो अकसर आपने फिल्मों में एक इंसान को दुसरे इंसान का रूप लेते हुए देखाई होगा लेकिन दोस्तो अगर मैं यह कहूँ कि इस दुनिया में एक ऐसा भी जीव है जो अपना रूप बदल सकता है तो आप क्या कहोगे साइध आपको सुनने में किसी कालपनिक साइंस फिक्शन मूवी की कलपना लगे पर यह सच है कि इस दुनिया में कुछ ऐसे भी जानवर होते हैं जो अपना सारीरिक अकार बदलने की काबलियत रखते हैं मीमिक अक्टोपस एक एसाई परानी है जो दुसरे परानी के सरीर का अकार धारन करने में शक्षम है अपने सिकारियों को उलजाने है तो मीमिक अक्टोपस अपने सरीर का अकार दुसरे जानवर की तरफ बदल लेता है इसके इस काबलियत को जाचा गया तो पता चला कि यह उक्टोपस अपने सरीर के अकार दुसरे जीव के अकार में कई खंटो तक बदल कर रख सकता है दोस्तों क्या आपने कभी ऐसा उक्टोपस देखा है अगर आपने देखा है तो हमें कोमेंट में जरूर बताईएगा अब दोस्तों हम आपको एक एसा अनोखा जीव दिखाने वाले हैं जिसको आपने साहिधी कभी देखा होगा लेकिन दोस्तों अगर आपने अब तक मेरे इस वीडियो को लाइक नहीं कियो तो जल्दी से लाइक कर दो ऑस्टेलिया में पाई जाने वाले यह चिपकिली बेहद ही अनोखा है जो अपने पूछ के डिजाइन के कारण फेमस है इनके पूछ गोल्डन कलर की और चमकेलिवती है लेकिन जिस वज़ा से दुनिया इसे याद करती है वो है इसकी सूपर पावर यह चिपकिली अपने पूछ में से लिक्विड रिलीज करता है यह अपने सुपर पावर का इस्तमाद सिकारियों से बचने के लिए करता है इस अनोखे तरीके से यह अपने आसपास इतनी दुरगंद फिला देती है कि कोई इनके करीबी नहीं पहुचता है इस एबिलिटी और भी कोई सुपर पावर वाले जीव देख रखे हैं तो हमें कॉमेंट में जरूर बताइएगा और दोस्तों अगर आपको यह वीडियो पसंद आए तो जरूर लाइक करिएगा